नूट्रिचार्ज व्यू हमारी आँखें खुबसूरती काई पैमाना है ना सिर्फ खुबसूरती का पैमाना है बलकि हमारी आँखें तो हमारे लिए दुम्या को देखने के लिए दर्वाजा है हमारी आँखें हमारा गेटवे है लेकिन क्या होता है जैसे हर अंग की एहमियत तभी पता चलती है जब उस अंग में हमें कुछ प्राब्लम हो जाती है उसी तरह से आँखों की एहमियत का हैसास भी तभी होता है जब या तो हमें थोड़ा बहुत दुंदला दिखाई देने लगता है और ज़रूरी नहीं कि दुंदला आपको पूरे दिन दिखाई देने लगे कई बार ऐसा होता है कुछ देर के लिए दुंदला दिखाई देता है उसके बाद अगर आखे बंद करके थोड़ी सी रेस्ट कर लेते हैं तो धुललापन चला भी जाता है कई बार हमें देखने के लिए आखों को सिकोड़ना पड़ता है तब हमें समझ में आता है कि आखों में कुछ है जो वीख हो रही है हमारी आइस हमारी आइसाइट वीख हो रही है या फिर छोटी उम्र में चश्मा लग जाता है अगर हमारे बच्चों को तो हमें लगता है कि अरे हमारे बच्चों को चश्मा लग गया हमें आपकों के लिए कुछ करना चाहिए या जब उम्र बढ़ती है तो चश्मा लग जाता है यूश्वली क्या होता है जब बड़ी उम्रों में चश्मा लगता है तो लोग कहते हैं चालिस के बाद तो चश्मा लगना बिलकुल जरूरी है वाजे बहे लगता ही है डॉक्टर्स भी कहते हैं लेकिन अगर आप nutrition और exercise दोनों के combination से अपनी आँखों का ध्यान रखेंगे त लां पना या सातां भी की बनती है यह आम सुथ ने सीखा है इसमें से भाकी सारी लांप को तो हमारा ब्लॉक कर सकता है मगर हमारी आखों का लैंस और रेटेना जो है वो नीली के रनों को अच्छी तरह से फिल्टर नहीं कर पाते हैं और इसलिए क्या होता है कि ये जो तेज उर्जा वाली नीली किरने होती हैं जो जितनी साथ रंग होते हैं बाकी किरने इतनी तेज उर्जा के साथ नहीं आती हैं लेकिन जो नीली किरने होती हैं उनकी उर्जा बहुत तेज होती है तो ये जो तेज उर्जा वाली नीली किरने होती है, वो आखों को बहुत गहराई तक भेदती है, जैसा आप यहाँ पर डाइग्राम में देख रहे हैं, आपको साथ रंग दिखाई दे रहे हैं, और इसमें से आप देख रहे हैं कि जो ब्लू कलर की लाइट है, वो लेंस को पार करके पीछे मैक्यूल तक पहुँच जाती है, इसी को रोखने का हम प्रयास कर रहे हैं और इसी यह रुखेगा कैसे यह हम समझने की कोशिश कर रहे हैं तो इससे क्या होता है, जब मैक्यूला तक यहाँ जैसे मैक्यूला तक लाइट पहुँच गई है, जो पीछे आप आरू देख रहे हैं, तो जिसको हम एज रिलेटेड मैक्यूला डीजेनरेशन भी कहते हैं, जो मैक्यूला वीक हो रहा है, वो सब नीली किरनों की वजह से हो रहा है, नीली किरने एक बहुत बड़ा कारण है, आँखों की कमजोर होने का, अब यह एक नया रिसर्च फाइंडिंग है, जो हम आपके सा रिसर्च से लिया गया है, यह उन्होंने अमें भेजा है, तो और अगर आप यह रिसर्च देखना चाहें, तो सब कुछ पब्लिक स्पेस में अवैलेबल है, इस रिसर्च के हिसाब से, बच्पन में जो है स्थिति, आँखों की स्थिति, आँखों में ब्लूरेस को होता है, यह नाचुरल है, तो जो माक्यूलर डेंसिती है, जिसको M.O.P.D. कहा जाता है, माक्यूलर डेंसिती जो है बच्चों के अंदर वो कम होती है, वो बारा साल के बाद ही बढ़ना शुरू होती है, और इस वजह से क्या होता है, इस पिगमेंट के बिना बच्चों की आखों के माक्यूला में जो नीली किरने हैं उससे ऑक्सिडेटिव स्ट्रेस यानि ऑक्सिडेंस के जमा होने का खतरा ज्यादा हो जाता है इसका मतलब यह हुआ कि बच्चों की जो आखें बहुत कोमल निर्मल होती है उसमें पिक्मेंट डिवेलप नहीं हुआ होता है उनकी आखों को नीली किरनों से नुकसान बहुत ज्यादा पहुच सकता है उसकी संभावना ज्यादा होती है अब इसको अवाइड करने का तो एक बहुत अच्छा तरीका है कि हम बच्चों को मोबाइल, लापटॉप्स, आईपड, ईबुक्स सब से दूर रखें तो यह आज के जमाने में तो मुमकिन नहीं और स्पेशली इस लॉक्टाउन के वर्त में तो बिल्कुल मुमकिन नहीं क्योंकि सभी की सब बच्चों की क्लास जो है वह वो ओन लाइन हो रही है सबको 6-6-7-7 घंटे बच्चों को आजकल इसके लापटॉप के सामने या मूबाइल के सामन बैठ कर अपनी classes लेनी पड़ दही है तो नीली किरने लगाता रूम की आँखों में जा रही है तो अगर अगर अवाइद करना मुम्किन नहीं है तो फिर solution क्या है वही आज हम समझ रहे हैं तो ये नीली किरने जो यूश्वली अगर एक वयस की आखों में जाएगी तो थोड़ा बहुत आंशिक रूप से तो फिल्टर की जा सकती हैं मगर बच्चों के माक्यूला तक बिना फिल्टर हुए पहँच जाती हैं क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया उनकी आखों में चला है और आप नीचे देखेंगे स्लाइड में कहा की रिसर्च है उसका नाम भी दिया गया है जैसा मैंने आपसे कहा नोट करते रहें ये फैक्स क्यूंकि ये पहली बार हम आपको बता रहे हैं अब आप यहां देखेंगे कि लंबी अबदी तक अगर आप नीली किर्नों किसी भी डिवाइस के सामने है चाहे वो टीवी है चाहे स्मार्टफोन है चाहे लापटॉप है चाहे इबुक है किंडल वगरा है या चाहे आपके पास आईपैड है किसी भी तरह का जो भी डिवाइस है अगर आप उसके सामने दो घंटे लगातार बैठ रहे हैं तो दन होने लगती है, 9.1% यह बढ़ जाती है, 15.2% ध्यान देने की अवथी जो है वो कम हो जाती है, क्योंकि ब्लू रेज हमारे concentration के साथ भी interfere कर सकती है, तो 15.2% concentration ध्यान देने की जो एकागरता की शमता होती है बच्चों की, वो कम हो जाती है, तीसरा, व्यवहार बिगड़ जाता है, बच्चों में चिर्चड़ा बना जाता है, 13.5% व्यवहार बिगड़ जाता है, 8.8% ये बदलावाता है कि सिर में दर्ध होने लगता है, और 5% ये बदलावाता है कि गर्दन और कंदों में दर्ध होने लगता है, क्योंकि आप कभी भी जब आप लापटॉप के सामने है, इसका नामी लापटॉप है, मतलब गोध में रखने वाला यंद्र है, तो जब आप गोध में रखते हैं, तो कभी वो आपके आँखों के लेवल के सामने नहीं होता है, आप यह तो नीचे देख रहे होते हैं, या य या मोबाइल पर भी ले रहे हैं, तो आप प्लीज उन्हें टेबल और चेर पर बैठ करके क्लास लेने की आदर डालें, ताकि उनका पोस्टर सीधा रहेगा, तो उनकी कर्दन और कंथों में दर्द नहीं होगा. यहां पर हम बात कर रहे हैं, दो घंटे से ज्यादा में यह असर हो जाता है, सोची अगर 6-7 घंटे तो सिर्फ क्लास ली जा रही है, स्कूल की क्लासे हो रही हैं, और उसके अलावा, क्योंकि लॉक्डाउन है, बाहर जाना मुम्किन नहीं है, तो हम टीवी पर या मोबाइल गेम खेल रहे हैं, या मुवी देख रहे हैं, या कोई अपना मनपसंद टीवी का प्रोग्राम देख रहे हैं, तो आक्चुली हम आठ से दस घंटे किसी भी डिवाइस के सामने बैठे हैं, अब खुदी अंदाजा लगा सकते हैं, अगर दो घंटे में असर यह हो सकता है, तो दस घंटे में क्या असर होने वाला है और रोजाना दस घंटे में बच्चों की आखों पर कितना दुश्प्रभाग पढ़ने वाला है, और रुकिये रुकिये मैं आपको वहसकों की आखों पर क्या दुश्प्रभाग पढ़ता है वो भी बताना चाहती हूं, फिर से द दो घंटे लगातार देखने पर क्या होता है, 32% आखों पर जो है जो है जोर बढ़ता है, बढ़ता है, increases, the pressure on the eyes increases by 32%, 22.7% आखों में सूखा पना जाता है, आपने अब्जर्व किया होगा कि जब आप पूरे दिन अगर आपका वक्त टीवी के सामने या लाक्टॉप के सामने बीगता है, तो शाम होते होते आपकी आखों में थोड़ी जलन होती है, आखें ड्राइ होने लगती है, सूखने लगती है, 21.4% लोगों, 4% सिर में दर्द में बढ़त हो जाती है, ये ब्लुरेज इतनी ज़्यादा पावरफुल है, इतनी ज़्यादा स्ट्रॉण है कि ये आपके सिर में दर्द भी पैदा कर सकती है, और अगर बाइचांस आपको माइग्रेन हो रहा हो, और अगर मुबाइल के सामने या लाप्टॉप के सामने बैठ जाएं, तो वो माइग्रेन बहुत जल्दी बढ़ेगा आपका उसी वक्त क्योंकि नेली किरने बहुत जादा म माइग्रेन को अग्रवेट करती है, जरूरी नहीं है कि लगातार आपकी दुष्टी धुंदली बनी रहे, मगर कुछ-कुछ अवधी के लिए धुंदलापन आ सकता है, शाम होते होते शायद आपको ऐसा लगेगा आँखे बंद कर ली जाएं, अब कुछ और देखना नही किसी से बात कर रहे हैं, हम यूजवली कुर्सी पर बैठे हुए, बिस्तर पर लेते हुए, आड़ा टेड़ा जैसे हमें कमफर्टेबल लग रहा होता है, वैसा कर रहे होते हैं, मोबाइल तो कोही भी टेबल पर स्टैंड रख के मोबाइल नहीं देखता है, सब जरे और कंधों में दर्द जो है वो बढ़ रहा है, अब नीली किर्नों से हो क्या रहा है, वो देखे हम, हमारी आखें शुष्क हो जाती है, जैसा हमने अभी देखा, धुंदला दिखाई देने लगता है, हमारी आखें ठक जाती है, आएम शूर इन सब चीजों से आप रिलेट हो रहा है, फर्क सिर्फ इतना है कि हम ज्यादा ध्यान नहीं देते हैं, हमने इसे भी नॉर्मल मान लिया है, आखों का ठकना या आपकी इच्छा होना कि आप आखों को शाम होते हुते सहलाने लग जाएं, ये नॉर्मल नहीं है, ये इबनॉर्मल है, ये इसलिए हो रहा है क्योंकि exposure blue light से बहुत ज्यादा हो रहा है, हमारा सर में दर्द होने लगता है, लंबे समय तक आप जब नीली किर्णों के संपर्क में आते रहते हैं, तो धीरे-धीरे आँखों की रोशनी कम होने लगती है, एक दम से कुछ नहीं होता, धीरे-धीरे कुछ सालों में आपकी आ मैक्यूला नामक शेत्र है, जो आपने इतनी देर से मेरे मैक्यूला शब सुना है, यह मैक्यूला अगर आप देखेंगे तो लेंस के बिलकुल पीछे आप देखेंगे आँख के बिलकुल पीछे मैक्यूला नामका शेत्र है, इस शेत्र से इस शेत्र की वज़ा से हमें करते हैं हमें साफ देखने के लिए तो जैसा मैंने आपको कहा कि बढ़ती उम्र के साथ जो रेटिना में म्याक्यूला की शती होती है वो इसलिए भी होती है जब आप नीली किरनों से के संपर्क में ज्यादा रहते हैं तो शती ज्यादा होती है आपने अब्जर्व किया होग कि आजकल बच्चों को चश्मा जल्दी लगने लगा है, और डॉक्टर्स वुजवली बोलते हैं, टीवी जादा देखते होंगे, इसलिए चश्मा लगा, जी टीवी जादा देखने से ही लगा, मगर उसकी टीवी जादा देखने से हुआ क्या, टीवी जादा देखने से यह तो क्या होता है जब नीली किरने पहुचान पहुचाती है लगातार तो अव्यस है कि धीरे धीरे आखों की रोशनी खतम भी हो सकती है एक दिन ऐसा सकता है जब आपको आपकी आखों को दिखना बंध हो जाए ये एकदम से नहीं होगा बिल्कुल नगभराएं ये बहुत वक में होता है मगर मुमकिन है तो क्योंकि हम आज जिस स्थिती में बात कर रहे हैं क्योंकि इस सब का प्रिवेंशन इस सब को रोकना मुमकिन है तो हम उस पर बात करेंगी कि सब को रोका कैसे जा सकता है पहले समझते है नीली किरने निकलती कहां से मैं आपको बार बार कह रहे नीली किरनों से नुकसान पहुंचने लगा? जी नहीं, नीली किरने जो है सूर्य से निकलती है, सबसे बड़ा सोर्स है नीली किरनों का, इसी तरह से टेलेविशन से निकलती है, आपके घर में जो LED और फ्लोरेसंट लाइट्स लगाई जा रही है, आजकल सब जने बात कर रहे हैं कि LED लगानी चाहिए, तो उनसे भी नीली किरने निकलती है, लापटॉप से निकलती है, ईबुक्स और आईपड से निकलती है, और मोबाइल से निकलती है, तो फिर सूरज तो हमारे पैदा होने से पहले से भी है तो फिर सूरज से इतना नुकसान क्यों नहीं हुआ दो वज़ाए हैं पहली वज़ा तो यह है सूरज बहुत दूर है उसकी किरने जब तक हम तक पहुँचती हैं तब तक काफी हद तक शान्त हो चुकी होती हैं और दूसरी चीज हम जो कर रहे हैं हम सूर्य से निकली किरनों से बचने के लिए यूश्वली जब धूप में बाहर जाते हैं तो धूप के चश्मे का इस्तेमाल करते हैं तो उससे हमारी आँखों को थोड़ा बचा हो जाता है जब हम टीवी देखने बैठते हैं तो डॉक्टर्स ने आपको हमेशा सला दी है आपके पेरिस ने सला दी है आप अपने बच्चों को सला देते होंगे दूर बैठ करके टीवी देखो कारण हमने कभी समझना नहीं चाहां मगर दूर बैठ करके टीवी जरूर देखने की आदर डाली गई है कम से कम छे फीट की दूरी रखने की सला हमें हमेशा दी जाती रही है लेकिन लाप टॉप और मोबाइल जो है एक तो उनकी स्क्रीन बहुत ज्यादा नस्दीक होती है आप अगर दूर बैठेंगे तो दिखाई देगा ही नहीं अभी अगर मैं लाप टॉप से बहुत दूर बैठ हूंगी तो आप मुझे न तो ठीक से देख पाएंगे और न ठीक से सुन पाएंगे इसलिए मजबूरी है कि हम लाप टॉप और मुबाइल के बिलकुल नस्दीक बिलकुल सामने बैठते हैं और वक्त भी बहुत ज्यादा बिताते हैं इनके साथ में आप टीवी पर बारा घंटे टीवी नहीं देखतें मगर बारा घंटे मुबाइल ज़रूर देखतें इनफाट हम सोने से पहले भी लास्ट जो देखते हैं वो मुबाइल देखते और बन कर देते हैं सुबह उठते ही सोचिए जब आखे बिलकुल शान्त रही हैं पूरी रात आखों को रेस्ट मिला है आखों को आप हम धीरे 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 खोलना चाहिए धीरे धीरे हमें सुर्य की रोशनी अंदर लेनी चाहिए हम क्या करते हैं सबसे पहले उठते ही मोबाइल खोलते हैं तो जो आखों को आपने शांती प्रतान की आपने इम्मीडेटली ब्लू राइट से अपनी आखों को नुकसान पहुचाए और आपने नूटिस किया होगा जब आप सुभा मोबाइल अन करते हैं स्क्रीन जब देखते तो आपकी आखे ऐसे होती हैं उसके बाद आपकी आखे इसलिए क्योंकि इसकी रोशनी बहुत ज़्यादा होती है जो आपकी आखों को हिट करती है और आखों को वक्त लगता है एजस्ट होने में तो इसलिए नीली किर्णों से हमारी आखों को सबसे ज़्यादा जो नुकसान हो रहा है वो लाग टॉक्त, मोबाइल और से निकलने से हो रहा है क्योंकि यह बहुत पास होते है हमारे अब सवाल यह आता है तो अब करना क्या है जैसा मैंने बताया exercise और nutrition दोनों का combination exercise पर इस session में हम बात नहीं कर रहे हैं इस session में हम nutrition पर बात कर रहे हैं जिसका रोल 70% होता है तो हम पोशक तत्वों की बात कर रहे है तो कौन से पशक तत्व हैं यह लृतिन और जियाजन्थी यू यूटीन ओर जियाजन्थी जो है प्राकृटिक रूप से हमारी आखों में मौझुध होते हैं जैसा मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया मैक्यूला में मौझूध यह आप फोटो में देख सकते हैं यह छोटा सा डॉट पीछे और इज डॉट देख रहा है आप के अंदर वह है मैकुला और उस मैकुला में यह चोटे छोटे लुटीन जियाजन्थीन देखिए चोटे चोटे पार्टिकल्स की तरह मौझूद है यहलो कलर में लुटीन है औ अब देखेंगे मैकुला में भी सेंटर में जो है वो जियाजन्थीन बहुत ज्यादा होता है और जो आसपास जो है उसमें लुटीन ज्यादा होता है तो जियाजन्थीन जो है क्योंकि सेंटर में रहता है थोड़ी कम मात्रा चाहिए लुटीन क्योंकि पूरे माकुला के आज पास पुरे शेत्र में रहता है, इसलिए ज्यादा मात्रा में चाहिए, अब सवाल ये है कि अगर ये प्राकृतिक रूप से हमारी आखों में मौझूद होते ही हैं, तो फिर हमें ल्यूटीन और जियाजन्थीन को बाहर से लेने की जरूरत ही क्यों है, आईए वो समझत क्या होता है, ये जब ये ल्यूटीन और जियाजन्थीन जो है वो तेज उर्जा वाली नीली किर्णों को आँखों के अंदर तक पहुचने और उन्हें शती पहुचाने से रोकते हैं, ये इनका काम है, कि वो आँखों में नीली किर्णों को न पहुचने से रोक पाएं, और free radicals का जो हमारी आँखों पर असर होता है, oxidants का जो असर होता है, उसको बे असर करते हैं, आप देखेंगे, oxidants जो है हमारी शरीर में बहुत तरह से प्रवेश करते हैं, और जो शरीर में प्रवेश करता है वो आँखों में भी प्रवेश कर सकता है, सबसे बड़ा जरिया तो और हमारी नजर को तेज बनाए रखने में मदद करते हैं जैसा मैंने आपको बताया मैक्यूला वो शेत्र है जिसकी वजह से हमें साफ दिखाई देता है तो अगर वहां पर लुटीन और जियाजन्थीन का बहुत अच्छा स्टॉक रहेगा तो आपकी नजर जो है वो ते होते हैं मगर उम्र के बढ़ने के साथ क्योंकि उम्र के बढ़ने के साथ हमारे शरीर में हर चीज का थोड़ा थोड़ा रास होता है चाहे वो मसल्स हो चाहे वो बोन की डेंसिटी हो चाहे वो स्किन की क्वालिटी हो उसी तरह से चाहे वो माक्यूला में एक खटा हुए मोटापे के कारण कम हो जाते हैं, कलिस्ट्रोल की अधिकता के कारण कम हो जाते हैं, जैसे जैसे बीमारियां आती हैं शरीर में, वैसे वैसे अच्छे पोशकतत्वों का स्टॉक कम होता रहता है, या मैं ऐसे बोलूं, क्योंकि अच्छे पोशकतत्वों का स्टॉक कम होता रह तो बीमारी आना पॉसिबल है, तो केलिस्ट्रोल के अधिकता के कारण, हाई ब्लड प्रेशर के कारण, डाइबिटीज के कारण, डाइबिटीज और आखों का तो बिल्कुल सीधा संबंध है, आपने सुना होगा कि डाइबिटीज होने के बाद में आखों का बहुत ध्यान चाहिए, आहर में परियाप्त फाइबर न लेने के कारण, बीडी सिगरेट पीने के कारण, क्योंकि जब आप बीडी सिगरेट पी रहे हैं, तो आप पूरी तरह से ऑक्सिदेंस को अपने अंदर बिल्कुल डिरेक्ली ही लेकर जा रहे हैं, हलके रंग की आखों वालों में यह एक नई रिसर्च है, जो हमें पता चलिए कि जिनकी आखों का रंग हलका होता है, नीला होगा या भूरा होगा या यह एकने सारे एक्जांपल्स जो हमने दिये हैं, इन हलके रंग की आखों वालों में नीली किरनों से नुकसान ज्यादा होने की संभावना होती है, आह contaminerň की कौमसीचीजों में रखिय हरी सबजी को अभूंसी है, प्रोक्ली में बीत कपार है स्वाफ्ष हाट्र तॉक्सिंस के कारण जो मैं अपको बता रही हूं, जितने औकसीजन्स टॉक्सिंस के मारे भाडि में घटे हो उनके कारण क्या होता है हमारे शिरीर में लूटीन और जियाजन्थीन की कमी आ जाती है और जब आप मुबाइल लाप्टॉप टीवी आधी का भरपूर उपयोग करते हैं तो आपकी आखों पर लगातार स्ट्रेस पड़ता है लगातार दबाव बढ़ रहा है तो जो स्टॉ को हमें भरना पड़ेगा रिप्लेनिश करना पड़ेगा ताकि हमारी आखों की रोष्णी ठीक रहे अब रिसर्च यह कहते हैं कि आपको अपनी आखों के रेटिना को ठीक रखने के लिए और उसमें जो लूटीन की कमी है उसको पूरा करने के लिए रोज जो मात्रा चाहि इसके लिए बहुत सिंपल सा उपाय है आपको तीन किलो गाजर खानी होगी रोज आना और आप हमने ये रिसर्च कहां से उठाएगे ये भी हमने आपको अप देना शुरू किया आप चाहे तो बिल्कुल उस लिंक पर जाकर कि आप देख सकते हैं रिसर्च में लिखा आप चाहे तो आपने आसपास के लोगों को कस्टमर्स को जिनको आप ये बात बताना चाहरे हो आप उन्हें ये रिसर्च दिखा सकते हैं तो अगर आप रोजाना तीन किलो गाजर खा सकते हैं तो आपको 20 mg लुटीन रोज मिल जाएगा अब उसमें से एब्सॉब कितना हो जाजर खा सकते हैं तो वेरी कुड साथ ही साथ रीसर्च से ये भी पता चला है कि रोजाना आपको जिया जैन्थीन की चार एमजी की मात्रा रोज चाहिए इसके लिए आप ब्रॉकली खा सकते हैं आप औरंजिस खा सकते हैं आप या नमबर देखे एक सो ग्यारा कब ग्राशनाच खा सकते हैं आप ये खा सकते हैं अब मुश्किल ये हैं कि अगर आपणे देखा भी दिया अ सकता है किसी को ऊर्रेंजस बहत कर पाएंगे क्योंकि रोजाना ये सब और इतनी मात्रा में खाना संभव ही नहीं है इसलिए ल्यूटीन और जियाजनतीन को जो है सप्लिमेंट्स द्वारा ही पूरा करना आवश्यक हो जाता है आपकी बॉडी में जो स्टॉक है उसको बार-बार रिप्लेनिश करने के लिए आपको कोई सप्लिमेंट ही चाहिए और जब कोई सप्लिमेंट चाहिए तो अब्वियसली है बेस्ट होना चाहिए आपके पास में ये देखिए ये अमेरिकन मेडिकल असोसियेशन की एक लीसर्च है जिसमें उन्होंने ये कहा है कि लिउटीन और जियाजनतीन से भरपूर पुरुषों और स्त्रियों में AMD यानि Age-Related Macular Degeneration यानि उम्र की वजह से उम्र के बढ़ने के साथ जो macula हमारा degenerate होने लगता है उसमें जो कमजोरी आने लगती है धंदला बनाने लगता है कि कारण अंधे होने की 41% कम संभावना पाई गई यानि जिन पुरुषों और महि लूटीन और जियाजन्थीन की मात्रा भरपूर थी उनमें 41% संभावना कम पाई गई कि वे अंधे हो जाएंगे तो इससे हमें बिल्कुल साफ समझ में आ रहा है कि लूटीन और जियाजन्थीन को हमें की मात्रा को हमें अच्छी तरह से अपनी आखों में स्टॉक करके र जानते हैं आखों की सुरक्षा और बचाव के लिए सिर्फ एक कैप्सियूल ही काफी है क्यों सिर्फ एक कैप्सियूल काफी है क्योंकि एक ही कैप्सियूल में हर एक कैप्सियूल में डला है 20 mg लूतीन, 4 mg जियाजन्थीन ये भी एक नई information है जो हम आपको दे रहे हैं अभ आखों के लिए बहुत जरूरी है इसके साथ साथ हमने डाला है बीटा कारोटीन जो आप जाकर के आपकी आखों में वाइटमिन A को प्रमोट करता है उसके बनाने में उसके अब्सॉप्शन में मदद करता है और वाइटमिन E जो है वो भी बहुत अच्छा अंटियूक्सि नियुट्रचार्ज विव का जो ओयल या जो मैटर जो डाला गया है वो भी पूरी तरह से वेजटेरियन है तो इसका मतलब यह हुआ जब बात करते हैं कि वेजटेरियन है तो हमें यह लगता है सिर्फ वेजटेरियन लोग ले सकते हैं मैं आपको थोड़ा सा याद हमारी आखों में जो लूटीन और जियाजन्थीन है उनका जो प्राकृतिक अनुपात है वो 5 is to 1 है यानि लूटीन अगर 5 की मात्रा में 5 mg लूटीन अगर मौजूद है तो जियाजन्थीन होगा 1 mg इसी तरह से अगर 20 mg लूटीन चाहिए तो जियाजन्थीन कितना चाहिए 4 mg इसीलिए हमने जो है इसी मात्रा में लूटीन और जियाजन्थीन को डाला है 20 mg लूटीन, 4 mg जियाजन्थीन ताकि इसका असर जो है बहुत अच्छा हो यह आपकी बौडी में जब स्टॉक हो तो बिलकुल इसी प्रपोर्शन में स्टॉक हो जिस प्रपोर्शन में यह प है और एजो है लियागै है लुटेमाक्स 2020 ब्रंड में लिया है लूतर से भीष्वव धिवह है और बहुत ज्यादा है इंपुर्टंट क्यों है इस ब्रंड से हमने लिया है पहला तो ये यू एयस की ब्रंड है इंडिया में किसी को सप्लाइ कर दी मैंने शायद किसी एक सेशन में बताया था कि मैंने एक डॉक्टर को यहां की अप्थालमिलाजिस्ट को जिसको मैं कंसल्ट करती हूं उनको मैंने न्यूटरच व्यू दिखाया तो उन्होंने अलट पलट के देखा और बोला अच्छा 20 mg लूटीन दे रहे हो चार mg जया जनतीन दे रहे हो फिर उन्होंने यहां देखा और बोला मनीशा यार बहुत महंगा दे रहे हो तो मैंने का महंगा कैसे लग रहे है आपको तो बोले 10 कैप्सूल 540 रुपे में कोई तो मैंने का नहीं सर्थ 30 कैप्सूल 540 रुपे में तो बोले कि तुफर इतना सस्ता कैसे दे रहे हो तो मैंने का क्योंकि नुट्रिचार्ज है क्योंकि हम भी काम रखते हैं क्योंकि हम वैल्यू पर मनी औफर करना चाहते हैं तो बोले Luterwać 2020 ब्रांट किसी को सप्लाइ करता तो आपको कैसे किया तो मैंने का क्योंकि हमारी फिलोसफी यही है कि हम मार्जन कम रख करके अफोरड़बल प्राइस में वैल्य फॉर मनी अपने कस्टमर्स को अपने लोगों को देंगे और यही फिलोसफी को समझ करके उन्होंने अपना यह लुटामाच 2020 हमें सप्लाइ करन यानि की वीगन सोर्स है और सबसे अच्छी बात है यह GMO मुक्त बीजों से उगाए जाते हैं यह जो संफ्लाइद हैं यह GMO मुक्त बीजों से उगाए जाते हैं GMO मुक्त का मतलब हुआ जेनिटिकली मौडिफाइड जो बीज जेनिटिकली मौडिफाइड नहीं है उनसे उगाए जाते हैं ऐसे बीज जिनके अनुवानशिक गुणों को कृत्रिम तरीके से बदला नहीं गया है यानि जो नाचुरल गुण है संफ्लार के सौरी मारीगोल्ड के वो सारे नाचु होते हैं जो ओमनी आक्टिव यूज करता है लुटीन और जियाजन्थीन बनाने के लिए और हमें सप्लाई करने के लिए तो क्या होता है खेतों से लेकर आप तक पहुचने तक हर कदम पर इनकी गुनवत्ता का ध्यान रखा जाता है आज के सेशन के बाद हम आपको एक वी से लुटामाक्स 2020 वाले जो लोग हैं वो उसकी क्वालिटी को हर स्टेप पर कंट्रोल करके रखते हैं उस वीडियो को देखिएगा और उस वीडियो को आप आगे अपने लोगों को फोरवर्ड कीजिएगा ताकि उन्हें पता चले कि जो डाला गया है इंग्रीरियन जो ड लाब हैं उनको हम समझने की कोशिश करेंगे पहला लाब जैसा हमेरे आपको बताया नेली किर्णों से आंखों को रोखता है आखों में होने वाली जो शुष्कता है ड्राइनस जो आ जाती है उसको रोखता है लंब समय तक अगर आप सेवन करते रहेंगे तो उम्र के मतलब अगर जिस तरह से आपने अपनी आखों का अप तक ध्यान रखा है और रूटीन में लूटीन और जियाजन्थीन नहीं लिया है तो अगर आपको चश्मा 42, 42 या 45 साल की उम्र में लगने वाला है तो अब अगर आप लूटीन और जियाजन्थीन लेना शुरू कर और लंबे समय तक लेते रहेंगे तो आपका जो चश्मा 45 साल की उम्र में लगता वो डिले हो जाएगा उसको वो विलंबित हो जाएगा कुछ सालों बाद लगेगा मैं भीलवाना में किसी से मिली थी उन्होंने मुझे आकर बताया नाम को मुझे याद नहीं आरा लॉंच हुआ था जैन्वरी 27 जैन्वरी 2019 को दिली में तो जब से लॉंच हुआ है तब से मैं लगातार ले रहा हूं और अब मैं 69 की उम्र में मुझे चश्मा लगा वा था अब मैं बिना चश्मे के अखबार पढ़ सकता हूं और उन्होंने मुझे वहां भीलवाडा में पढ़ के दिखाया तो इसका मतलब यह हुआ कि अगर आप लंबे समय तक जरूरी नहीं है कि एक साल को आप पैमाना ना माने हो सकता है आठ महीने हो सकता है डेर साल डिपेंड करेगा आपकी आँखों की क्या स्थती है तो उन्होंने यह बताया कि मैंने लंबे समय तक लिय कितना आप और अपनी न्यूट्रिशन का ध्यान रखते हैं उस पर डिपेंड करेगा लेकिन यह इस बात मैंने आप से शेयर की यह बताने के लिए कि यह मुंकिन है तो आखों पर टॉक्संस के हानिकारक असर को कम कर सकता है और लंबे समय तक सेवन द्वारा दृष्टी मे सुधार हो सकता है यहां पर एक चीज और मैं आपको बताना चाहते हूं यह का जो डिवलपमेंट होने लगता है उसको रोकने में मदद करता है और इसके लिए हमारे पास में बहुत अच्छा टेस्टिमोनियल है वो है बीसी सर का उन्होंने मुझे बताया था कि उन्होंने जब आई स्पेशलिस्ट को दिखाया उप्थैल्मोलॉजिस्ट को दिखाया तो उन्होंने बताया कि उनकी आँखों में थोड़ा सा काटरैक्ट की शुरुआत होने लगी थी तो उन्होंने दो महीने तक न्यूट्रिचार्ज वियू लिया वो अभी भी ले रहे हैं पर द सेर्चेज में भी लिखा गया है कि लिटीन और जियाजन्थीन जो है वो कैटराक्ट को विक्सित होने से रोकने में मदद करते हैं एक लीस्ट डिले तो पका कर सकते हैं विलंबित तो कर ही सकते हैं कब लेना है यह सवाल बार बार आ रहा है आप लोगों का कि कौन सा सप्ल अब ले सकते हैं यह नियूट्रचाज विव आपको खाना खाने के करीब आधा घंटे बाद लेना है यह आपकी मर्जी है कि आप लंज के बाद लें या डिनर के बाद लें मैं अपना नियूट्रचाज विव आज आपके सामने ले रती हूं क्योंकि मैं यूजवली लंज के बाद लेती हूं, तो आज मैं, अगर आपने लेना शुरू नहीं किया है, तो अभी से शुरू करें लेना, कितना लेना है, रोजाना एक कैपस्यूल, मैंने अपने एक सेशन में बताया था कि मैं फिलहाल दो कैपस्यूल रोज ले रही हूं, पर मैं इसको बहुत लंबे व से महीना भर उस से जादा नहीं, उसके बाद मैं एक ही कैपस्यूल यूँगी, अभी दो लेने की वज़ा यह है कि मैं सुभा पांच बजे से लेके रात को ग्यारा बजे तक लाप टॉप की या मुबाइल की स्क्रीन के सामने रहती हूं, इसलिए मुझे लगा कि मेरी आख को थोड़ा जादा नियूट्रिशन चाहिए, इसलिए मैंने दो लेना शुरू किया है, मगर आप शुरूआ एक से ही करें और एक को भी आप लगाता लंबे समय तक लेते रहें, किस उम्र से लेना है, फिर से नोट बुक और पैन निकालिए, यह अगान फिर से बहुत बजने वाली हैं, जो अफ कॉर्स मैं सुन नहीं पाऊंगी, इसमें आप डेफिनेटली यह कहने वाले हैं, यही चाहिए था, तो देखिए, इसका लूटीन और जियाजन्थीन का कोई भी आड़ी यह तेह नहीं है, रीसर्च से पता चलता है कि इतना जरूरी है, तो रीसर होती है, और कोई भी अथारटी बिना रीसर्च के वहां कुछ बोलता नहीं, आप यहां नीचे देखिएंगे, रीसर्च पेपर के कुछ लिंक्स, कुछ चीज़ें यहां मेंशन कर रखी हैं, उनके हिसाब से जो बच्चे दो से छे साल के बीच होते हैं, और जो औरते होती हैं, और कुछ जो व्रिध लोग होते हैं, उनको कम से कम सबजियों की तीन सर्विंग्स खानी चाहिए और फलों की दो सर्विंग्स खानी चाहिए, यहां पर एक सर्विंग का मतलब करीब एक कप सबजी और करीब एक कप फुरूट, तो तीन कप सबजियां रोज खानी है, अग कप में मानती हूं कि करीब 1.500 gram चीज आती है 1.500 से दो सो के बीच में तो करीब-करीब 600 gram तुसबजियां और करीब-करीब 400 gram fruits रोज यानि 5 serving करीब 1 kg serving आप fruits और vegetables मिला कर के रोज खाना चाहिए उससे कितना लिटीन और जियाजिन्थीन मिलेगा बारा से चौदा एमजी जियाजन्थीन उनको मिलेगा यानि दो से छे साल के बच्चों को रोज बारा से चौदा एमजी जियाजन्थीन और ल्यूटीन चाहिए नहीं धाई सर्विंग से मिलेगा मतलब पांच खानी चाहिए अगर इसकी आधी मात्रा भी खाई तो आपको बारा से चौदा एमजी लूटीन और जियाजन्थीन मिल सकता है अगर आपने पूरी पांच खाई तो पॉसिबल है कि आपको 24 से 28 एमजी मिल सकता है अब हमारे घर में तो इतने फूट्स और सबजियां हम लोगों के यहाँ पर खाई नहीं जाती है इसका मतलब यह हुआ कि इतनी मात्रा चाहिए मगर खा नहीं रहे हैं तो जब चाहिए तो क्या करना पड़ेगा? न्यूट्रिचार्ज वियू लेना पड़ेगा इसी तरह से अगर आप बड़ों का देखेंगे ओल्डर चिल्रन, तीन गर्ल्स, अक्टिव विमन जो लेडिज बहुत अक्टिव होती हैं फिजिकली और बहुत सारे अलमुस सभी पुरुष उनको करीब साथ सर्विंग्स खानी है चार कप तो विजटेबल्स, सबजियां और तीन कप फुरुट्स यानि साथ कप ये टोटल खाने हैं जिससे उनको सोला से बीस एमजी लुटीन और जियाजन्थीन इसकी आधी मात्रा मतलब सारे तीन अगर आपने कप खा लिया तो आपको सोला से बीस एमजी लुटीन और जियाजन्थीन आपको मिलने वाला है तो इसी तरह से आप देखेंगे टीन बॉइज और आक्टिव में तो जो तीन बॉइज हैं और जो बहुत ज्यादा आक्टिव रहने वाले पुरुश हैं उनको अगर वो साड़े चार कभ भी खा लेते हैं तो 20-24 एमजी रुटीन में उनको एवरी डे ये मिल सकता है इसी के आधार पर हम आपसे ये कह रहे हैं आज कि आप 4 वर्ष की उम्र से 13 वर्ष की उम्र तक एक कैपस्यूल दो दिन में एक बार वापस मेरी बार पूरी तरह से सुनिएगा चार वर्ष की उम्र से हो सकता है बच्चा चार वर्ष की उम्र में एक कैपस्यूल नहीं ले पाता हो तो जिस भी उम्र से ये बच्चा कैपस्यूल ले पाए उस उम्र से आप दे सकते हैं इस कैपस्यूल को पंक्चर करके इसके ओयल को यूज मत कीजिएगा क्योंकि ये जो ओयल होता है ये बहुत सेंसिटिव होते हैं ये सब चीजें आप एंवायमेंट के संपर्थ में आएग जिस भी उम्र से बच्चा कैपस्यूल लेने लग जाए चार वर्ष की उम्र से ज्यादा आप तब से लेकर तेरा वर्ष की उम्र तक हर दूसरे दिन मतलब ऑल्टरनेट डे आप एक कैपस्यूल दे सकते हैं यानि अगर आप एक पैक उसके लिए खोलेंगे तो ये दो महीन चलेगा अब क्योंकि लिटीन और जियाजन्थीन में आपको बार बार बता रही हूं कि एकत्रित होता है इसका स्टॉक जमा होता है हमारी आखों में तो 10 mg रोज बच्चे की आखों में जमा होता रहेगा इसलिए मैं आप से कह रही हूं कि आप दो दिन में एक बार एक किसको लेना चाहिए जैसा मैंने अभी घो बात कर कर रह है उन बच्चों को जो मुबाइल और लाप्टॉप का लोग ताउन में जो लोग हैं जो आफिस नहीं जा पा रहे हैं मगर जिनका का सारा काम लापटॉप और मोबाइल पर हो रहा है उन्हें तो हंड्रिट परसेंट न्यूट्रिचार्ज वियू का इस्तेमाल करना ही चाहिए जो विद्यार्थी एक तो हुआ बच्चे जो छोटे बच्चे विद्यार्थी भी है वो मगर जो छोटे बच्चे यहां विद्यार्थी उसे मेरा मतलब है 18 साल से उपर जो विद्यार्थी रोजाना लापटॉप और मोबाइल का इस्तिमाल करते हैं उन्हें लेना चाहिए जो ग्रहनिया आजकर लापटॉप और मोबाइल के ज और वो महिला हैं, जो भी मुबाइल को और लापटॉप को कास्तेमाल कर रही हैं, उन्हें ये लेना चाहिए, जो लोग अपने समय के सद्यूपयोग के लिए, और अपने बच्चों से जुड़े रहने के लिए, मुबाइल और आई-पैक्स कास्तेमाल करते हैं, अभी वही सब लोग जो इन गैजट्स का इस्तेमाल कर रहें, इन दिवैस्स का इस्तेमाल कर रहें, सब को लेना चाहिए, हर वो व्यक्ति जो मुबाइल लापटॉप और आई-पैड का इस्तेमाल करता है, इसका मतलब क्या हुआ। इसका मतलब ये हुआ कि न्यूट्रिचार्ज व्यू हर एक को लेना ही चाहिए क्योंकि आज आप जिसके हाथ में देखेंगे उसके हाथ में मुबाइल तो अवश्य होगा और माक्सिमम लोगों के हाथ में आजकल स्मार्टफोन होने ही लगा है एक और रिसर्च के बारे में आपको थोड़ा सा बताना चाहती हूँ और उस पर हम अभी काम कर रहे हैं शायद कुछ दिनों में हम आपके पास इसका एक पुकता जानकारी लेकर आपाएंगे ऐसा माना जा रहा है कि ल्यूटीन और जियाजन्थीन जो है वो बच्चों के मस्तिश्क के निर्मान में भी काम आता है बहुत मदद करता है तो pregnant ladies को भी lutein और zeazanthin लेना चाहिए ताकि बच्चों की का मस्तिश का development और आखों का development आखों का development DHA भी मदद करता है आखों के development में और आखों के विकास में lutein और zeazanthin भी मदद करते हैं तो ऐसा माना जा रहा है pregnant ladies को लेना चाहिए मैं थोड़ा सा और इस पर research करके कुछ दिनों में इस बात की पुक्ता जानकारी लेकर आपके पस फिर से आऊंगी कब तक लेना है जब तक आप mobile और laptop का अस्तेमाल करते जा रहे हैं जब तक blue rays आपकी आखों हमें आ रही है जब तक आपका संपर्क आपका exposure blue rays से बना हुआ है obviously तब तक हमें लेना ही है जब तब तक लेना है जब तक आप चाहते हैं कि आपकी आखें रोशन रहें लास्ट लाइट पर आए हैं हम value for money value for money हमारे लिए सिर्फ पैसा कम cost कम होना बिल्कुल नहीं है value for money का मतलब है हर चीज़ पर return अच्छा हो benefit अच्छा हो और price उसकी हिसाब से अच्छा हो तो balance cost और benefit का balance जो है वो value for money है यहां आप देखेंगे हमने 3 products के साथ NutriCharge view को compare किया है हर product के हिसाब में आप देखेंगे किसी में भी 20 mg lutein और zeazanthin नहीं है इसका मतलब यह हुआ कि हमें product को label को पढ़ना सीखना पड़ेगा अगर आप 3.2 mg lutein वाले capsule का या tablet का इस्तेमाल करते हैं तो आपको NutriCharge view जितना lutein पाने के लिए कम से कम साथ capsules लेने पड़ेंगे तो label को पढ़ना बहुत ज़रूरी यूश्वली लोग क्लेम करते हैं मगर मात्रा कितनी हो बहुत important है तो हम label reading पर एक नया session बहुत चल्दी आप लोगों के लिए कर आने वाले हैं मगर तब तक आप अगर किसी प्राड़क को पूम्पेर कर रहे हैं तो label को पढ़ी है जरूर इधर जियाजन्थी आप देखें किसी भी capsiule ने एक को छोड़ कर ενक चार नजी जियाजन्थी नहीं दला है इन फाक्ट दो में तो डला ही नहीं और एक में 5 Lift CG डला है, microgram डला है, तो आप समझ सकते हैं automatically कि NutriCharge View value for money है, cost में भी आप देखेंगे, तो cost or benefit analysis अगर आप देखेंगे, तो इससे बेहतर product कोई है ही नहीं, अब कुछ questions जो मुझे लेने हैं, जो आप लोगे में पूछे हैं, अगर आप किसी डॉक्टर से सलहा ले रहे हैं, तो मैं आप से यह कहूंगी कि आप दोक्टर से को दिखा कर ही आप इस प्रॉडट्ट के बारे में प्रॉडट्क को ले, देखें, यह जो नूट्रिशन जो होता है वो अलोपेथी कि साथ-साथ अगर चल पाए और चल सकता है, अगर आप डॉक्टर से कंसल्ट करें तो आप, जिसकिसी भी अगर वीमारी से घ्रसित हों, तो आप कोशिष करें कि आप कोई भी supplement जो है वो डॉक्टर को दिखा दें, डॉक्टर आपको जिस तरह से ट्रीट कर रहा है, जो जो मेडिसन दे रहे हैं, उनके हिसाब से वो यहादा बहतर एड़ाइस कर पाएंगे. Can Nutri-Charge View help get rid of spectacles? यह मैंने आप से कहा, इस तरह की अभी तक कोई प्रमानत research नहीं है, कि चश्मा उतर सकता है, कुछ testimonials जरूर हैं, कि चश्मा उतर सकता है, लेकिन अगर आप लंबी अभदी तक Nutri-Charge View लेते रहेंगे, और बाकी चीज़ों का भी ध्यान रखेंगे, आप exercise भी करेंगे, आप अपनी body को alkaline भी बना करके रखेंगे, आप बीमारियों से भी बच कर रहेंगे, तो मुम्किन है कि चश्मा उतर जाए, Nutri-Charge चश्मा उतरने की गारंटी नहीं देता है, यह प्रॉड़क्ट चश्मा उतारने के लिए नहीं बना है, यह प्रॉड़क्ट आपकी आँखों को शती पहुचाने से बचाने के लिए बना है, स्क्विंट आइज अगें, डॉक्टर को दिखाने का, वो क्या कहते हैं, टॉपिक है, सब्जेक्ट है, मैं स्क्विंट आइ में हम लोग, तो अगर जो प्रॉब्लम लूटीन और जियाजन्थीम की कमी से हुई ही नहीं है, तो वो उसकी कमी को पूरा होने से ठीक भी होने का चांस नहीं है, फिर से वही चीज़े हैं, स्क्विंट आइ, नाइट ब्लाइडनेस, मैं फिर से यही बोलूंगी, प्रिवेंशन है, और कुछ चीजों में लंबे समय तक अगर आप यूज करते रहें, बाकी चीजों का ध्यान रखते रहें, एक्सरसाइस करते रहें, बीमारियों से दूर आपका खाना पीना बहुत सात्विक हो, यह सब का मिला जुलासर होता है, तो पॉसिबल है कि कुछ चीजों से आपको राहत मिल जाएं, इक सवाल हर बार आता है, मैं आप से गुजारिश करूंगी, एक बार लिख लीजे ताकि आपको याद रहें, जिस तरह से हम खाने में हमने कभी नहीं पूछा हम कितनी चीजें एक साथ खा सकते हैं, नुटरिचार्ज के सप्लिमेंस के लिए भी है, जब आप यह पूछते हैं, तो मैं ही कहना चाहती हूं जिस तरह से आप जो चीज खा रहे हैं वो आपके अलग-अलग तेस्ट को के टर करती है, उसी तरह से आप के शरीच के अलग-अलग ऊंगों के लिए अलग-अलग चीजों के लिए बने हैं, जैसे प्रोटीन मुसल्स के लिए है, तो मल्टि वाइटमिन जो है नुट्रिचार्ज मेन य वोमेश आपकी इम्मूनिटी के लिए आपकी स्टेंथ के लिए है, डी एचे जो है वो नूर्टोचारज एस-5 है वो आपकी इम्मुनिती के लिए है तो इस तरह से सारे प्राड़क्स अलग-अलग काम करते हैं तो आप अल्मुस्स सारे सप्लिमेंस जो थेराप्यूटिक नहीं है यह वाले ूरूटीन वाले जो सप्लिमेंस हैं PVMF, Neutral Charge Veg Omega, Neutral Charge DHA, Neutral Charge View, Neutral Charge S5, Neutral Charge DHA Twist, यह आप रूटीन में, Neutral Charge Bio Age, यह आप रूटीन में रोजाना ले सकते हैं, वक्त एक बार आप नोट कर लीजिए, PVMF को हमें लेना है सुभा नाशते की जगा या नाशते के साथ, और उसी के साथ आप Neutral Charge Veg Omega भी ले लीजिए, यह रूटीन, वाइटमिन, मिनल्स और फाइबर, प्लस O, यानि Neutral Charge Veg Omega. लंज के बाद में, आप लंज के दस मिनिट बाद Neutral Charge S5 ले लीजिए, उसके करीब 20 मिनिट बाद आप Neutral Charge View ले लीजिए, और आप रात में खाना खाने के आधा घंटे बाद आप Neutral Charge Bio Age ले लीजिए, तो इस तरह से आप सारे सप्लिमेंट्स एक दिन में ले सकते हैं, वक्त थोड़ा थोड़ा जो मैंने आपको बताया, उसे साब से आप ध्यान रखें. आइडियल टाइम पर मैंने आपको बता दिया है, एज और दूरेशन पर भी हम बात कर चुके हैं, कि आप चार साल की उम्र से दो दिन में एक बार, ऑल्टरने डे पर दे सकते हैं, जूरेशन लंबे वक्त तक आप दे सकते हैं, क्योंकि आपकी आँखों में जमा होता रहत है, तो और जितना ज्यादा आप यूज कर रहे हैं, उस हिसाब से आप डिसाइड करें, अगर एक वक्त ऐसा है कि आपने लाप टॉप और मुबाइल और टीवी इन सब का इस्तेमाल कम कर दिया है, मतलब अगर आप सन्यास ले रहे हैं, तो अगर आपने कम कर दिया है, तो तक आपको लेना है या जब तक आप अपनी आखों को ठीक रखना चाहते हैं, तब तक आपको लेना है, साइड एफेक्ट यही है, कि आखों की रोष्नी सही रहेगी, आप बहतर देख पाएंगे, आपकी नजरें अच्छी रहेंगी, यह साइड एफेक्ट है, बच्चे ल वोगों के पास TV भी नहीं होता था, TV आया, उसके बाद मुबाइल आया, उसके बाद स्मार्टफोन आये, लाक्टॉप साये, जैसे जैसे टिक्नॉलोजी बढ़ती जा रही है, उसके एफेक्स, साइड एफेक्स उसके नेिकिति एफेक्स भी बढ़ते चले जा रहे हैं, ये पहले के लोगों के साथ नहीं होता था, दूसरा, पहले के वक्त लोग एक्सरसाइज बहुत करते थे, व्यायाम बहुत करते थे, रुटीन में हो जाता था, क्योंकि वो काम इतना करते थे, शारिर एक महनत इतनी करते थे, आप रुटीन में देखें, पहले जाडू पोछा हा साइस बंद बंद हो गई है पहले कपड़े हाथ से दोई जाते थे तो आपकी मसल पावर बनी रहती थी क्योंकि आप उससे लखड़ी से कूट-कूट के कपड़े दोते थे वासिंग मशीन ने महनत कम बंद कर वा दिया तो पहले आप जो खाते थे वो घर में ही खाना बनता और इतनी चीज़ें बनाने का अप्शन ही नहीं होता था, मुझे यादे मेरे बच्मन में केक पेस्ट्री जो है वो सिर्फ बर्थडे पर मेरी मा बनाया करती थी और उसके अलावा नहीं बनता था, तो बनाने की कपासिटी थी आता था लेकिन फिर भी नहीं बनता था क्योंक बनती थी हमारे हाँ पर जिस दिन चावल बनते थी उस दिन चपाती नहीं खाई जाती थी रोटी नहीं खाई जाती थी तो इस तरह से खाना पीना बहुत अलग था, व्यायाम हम करते थे हम एक्सपोस्ट नहीं थे इतना ज़ादा एंवायमेंट की और इतना पल्यूशन न नहीं मिल रहा है, फलों और सबजियों में भी पेस्टिसाइट नहीं होते थे, और ग्यानिक चीजें मिला करती थी, अब जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ गही है और बढ़ रही है तो ज्यादा फूट्स चाहिए, ज्यादा वेजटेबल्स चाहिए, ज्यादा खपत है ज्यादा उगाना पढ़ता है, ज्यादा उगाने के लिए पेस्टिसाइट का ज्यादा इस्तेमाल होता है, तो इस तरह से चीजें क्योंकि बदली हैं, इसलिए पहले सप्लिमेंट्स लेने की ज़वरत नहीं पढ़ती थी, क्योंकि खाने से पूरती हो जाती थी, अब सप् मेरे ख्याल से हमने जवाब दे दिया है तो आप NutriCharge View का यूज करना शुरू करें अपने लिए यूज करना शुरू करें ये आपकी आँखों को सुरक्षित रखेगा आपके बिजनस को अफकोर्स बढ़ावा देगा और ये एक ऐसा सप्पलिमेंट जिसका कोई मुकाबला इंडिया में आपने वाल्यू फर मनी ये स्लाइड भी भी आपको दिखाए दे रही है तो आप देख रहे हैं कि कोई और प्रॉडक्ट इसके मुकाबले का है ही नहीं जब बेस्ट प्रॉडक्ट हमारे पास है तो हमारे पास दोनों चीज़ें बेस्ट होनी चाहिए हमारी आखों की हेल्थ बेस्ट होनी चाहिए हमारी बिजनस की हेल्थ बेस्ट होनी चाहिए तो प्रॉडक्ट जब बेस्ट है तो बाकी दोनों चीजों में बेस्ट बन के दिखाना है इसी के साथ जै और सीम मेरा चार्ज न्यूटर चार्ज